बड़ी खबर आई जैपुर से राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रमुक सुगदेव सिंग गोगा मेडी की हत्या में शामिल आरोपी पूजा सैनी पर पुलिस ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया हाला कि पूजा सैनी पुलिस की गिरफ्त में है और पुलिस लगातार उसका रेकॉर्ड खंगाल रही और इसी कड़ी में पुलिस राजिस्थान के टोंक में मौजूद पूजा सैनी के घर पहुंची उसके घरवालों ने बताया कि उन्हें इस बात की कोई जानकारी नहीं थी मामले की तहह तक जाने के लिए पुलिस की एक टीम राजिस्थान के टोंक में मौजूद पूजा के घर पहुंची लेकिन पुलिस तब हैरान रहे गई जब उसके घरवालों ने उसके बारे में किसी तरह की कोई भी जानकारी होने से साफ इंकार कर दिया मतलब घरवालों को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि उनकी बेटी इतनी बड़ी साजिश का हिस्सा हो सकती है यही बज़े रही कि जैसे ही उन्हें पूजा के सत्याकान में शामिल होने का पता चला उन्होंने उससे सारे रिष्टे तोड़ने का दावा कर दिया आरोपी पूजा सैनी के घरवालों ने ये भी पताया कि वो करीब पांच साल पहले टॉंक से जैपुर गई थी बाद में उसने एर हुस्टेस की ट्रेनिंग लेने के बाद नौकरी करने की बात बताई थी और पुलिस के मताबिक उसने जैपुर में आकर महेंदर नाम के शक्त से शादी कर लिए ये वही महेंदर है जिसने दोनों शूटरों को हत्यारों की सप्लाई की थी पुलिस का मानना है कि महेंदर और पुजा नहीं उन शूटरों तक जिगाना पिस्तॉल पहुचाई और उसी जिगाना पिस्तॉल से सुखदेव सिंग गोगा मेडी को चलनी कर दिया गया था आरोप तो ये भी है कि महेंदर और पूजा ने न सिर्फ शूटरों तक हत्यार पहुंचाए बलकि हत्या से पहले हफ्ते भर तक उनमें एक शूटर नितिन पौजी को अपने घर में चिपा कर भी रखा राजिस्तान पुलिस को ये शक है कि पूजा और महेंदर दोनों ही लॉरंस गैंग के लिए काम करते हैं अलंकि पुलिस ने इस हत्याकांड के बाद पूजा को गिरफतार कर लिया था लेकिन उसका पती महेंदर बचकर भागने में कामयाब हो गया और पुलिस सूतरों का मानना है कि वही इस हत्याकांड की सबसे एहम कड़ी है क्योंकि माना जाता है कि लौरेंस गैंग के गुर्गे महेंदर के पास हत्यारों का जखीरा है और उसी ने हत्याकान को अंजाम देने के लिए शूटर नितिन फॉजी को दो जिगाना पिस्तॉल दी थी सुत्रों के मुताबिक उसके बाद महेंदर ने ही शूटरों को हत्याकान वाले दिन अजमेर रोड के पास अपनी कार से पहुचाया था और उन्हें 50-50 जार उपए भी दिये थे इसके लावा जांच के दोरान पुलिस को पूजा और महेंदर के घर से AK-47 राइफल की एक दस्वीर भी मिली थी शक यह है कि पिछले साल गैंग्स्टर राजू ठेर्ट के हत्या के वक्त इस हत्यार को जैपर लाया गया था और इसी वज़े से पुलिस हत्याकान वाले दिन सही महेंदर की तलाश में जुटी है क्योंकि पुलिस सुत्रों का दावा है कि लौरेंस गैंग का गुरगा महेंदर अपने मुबाइल फोन से शूटर नितिन पौजी की गैंग्स्टर रोहिद गोदारा से बात करवाता था जाँच में ये बात भी सामने आई कि हत्याकान को अंजाम देने के लिए शूटर नितिन पौजी 28 नमंबर को ही जैपूर आ गया था और जैपूर आकर वो कहीं और नहीं बलकि पूजा और महेंदर के घर पर ही ठहरा था पुलिस सुत्रों के मताबिक जिस कमरे में नितिन पौजी रुका था उसका दरवाजा हमेशा बंद रहता था मतलब ना तो नितिन फौजी बाहर आता था और नहीं किसी को उस कमरे में जाने की इजाज़त थी केवल पूजा ही थी जो उसके लिए खाना बनाती थी और फिर उसे कमरे में खाना देकर आती थी यानि जिसका सीधा मतलब ये हुआ कि पूजा ये बात अच्छी थरा जानती थी कि नितिन फौजी को क्या काम सौपा गया है और पुलिस सुत्रों के मताबिक उसे इस बात की भी पूरी खबर थी कि इस हत्याकान में उसका क्या रोल होगा दावा है कि पूश्टाच के दोरान पूजा ने ये बात भी बताई थी कि उसका पती महेंदर शूटर नितिन फौजी की बाद दुबई में बैठे गैंग्स्टर रोहिद गुदारा और उसके साथी विरेंदर चारण से करवाता था और फिर उन्हीं के इशारों पर वारदात वाले दिन शूटर नितिन को कई पिस्टॉल दिखाए गई थी और पुलिस सूटरों के मताबिक उन तमाम हत्यारों को देखने के बाद शूटर नितिन फौजी ने जिगाना पिस्टॉल को चुना था हलाकि ये पिस्टॉल उस तक पहुँचना इतना असान नहीं था पुलिस सूटरों का दावा है कि दुबई में बैठे गैंग्स्टर रोहित गोदारा ने इस पिस्टॉल का इंजाम करने की जिम्मेदारी महिंद्र को दी थी और सूत्रों के मतावे किस साज़िश में हत्यारों को शूटरों तक पहुचाने के काम में पूजा भी बराबर की भागिदार थी सूत्रों का दावा है कि हत्याकांड को अंजाम देने के लिए शूटर नितिन पौजी ने तीन जिगाना पिस्टॉल महिंद्र से ली थी छूटी और हलकी होती है कि इसे आसानी से चिपाया जा सकता है मतलब अगर कोई इसे शर्ट या फिर जैकेट के अंदर रख ले तो उसे भापना भी मुश्किल काम होता है और माना जा रहा है कि इसी वज़े से शूटरों ने जिगाना पर भरोसा जताया और सुखदेव सिंगोगा मेडी पर अंधादुन गोलिया बरसाई और इसी वज़े से उन्हें समलने तक का मौका नहीं मिला हाला कि भारत में इस पिस्तॉल के इस्तमाल पर बैन है इसलिए पुलिस पूजा और महेंदर का ट्रैक रिकॉर्ड खंगालने में भी जुटी हुई है क्योंकि उसे शक है कि ये दोनों अवैद हत्यारों के किसी बड़े गिरहों के संपर्क में भी हो सकते हैं